हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel easy cooking with Neelu पे। तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि बड़ी कड़ाके की ठंडी पड़ने लगी है और ठंडियों में एकदम गर्मा गर्म खाना खाने का मन करता है। तो अगर आप नॉनवेज लवर हैं तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी मटन कीमा की रेसिपी, जिसे हमने यहाँ पे देख सकते हैं सर्व किया है बाजरे की रोटी के साथ। चलिए आज की ये टेस्टी मटन कीमा की रेसिपी आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर हमने लिए खड़े मसाले, जैसे कि खड़ी लाल मिर्च, लौंग, जावित्री, छोटी इलायची, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी, जीरा और तेज़पत्ता। यहाँ पे हमने लिए अदरक, लहसुन, तीन से चार बारीक कटी हुई प्याज और दो हरी मिर्च। यहाँ पे सबको कट करके रखा है हमने। तो अब हम लोग एक कढ़ाई ले लेते हैं और इसी कढ़ाई में हम लोग अपनी पूरी रेसिपी बना के तैयार करेंगे। हमने इसमें ऐड कर दिया है एक चौथाई कप सरसों का तेल। नॉनवेज वगैरह बनाया ना तो सरसों के तेल का इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तेल को गर्म हो जाने देंगे और उसके बाद हम लोग इसमें ऐड कर देंगे हमारे सारे खड़े मसाले। तो ये देखिए, खड़े मसालों से बहुत ज़्यादा अच्छा सा फ्लेवर आता है। और फिर हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। और अब हम लोग इसे पहले मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम लोग गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं और इसे थोड़ा लाल होने देते हैं, जिससे अच्छे तरीके से सारे मसाले भुन जाएं और पक जाएं। तो जब एक से दो मिनट हो जाए उसके बाद इसमें ऐड कर देते हैं हम लोग बारीक कटा हुआ प्याज। तो यहाँ पे हमने तीन से चार प्याज ली है, जिसे बहुत बारीक तरीके से हमने कट कर लिया है, और तीन से चार हरी मिर्च, इसे भी हमने थोड़ा कट कर लिया है और उसका इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम लोग प्याज को ना मीडियम फ्लेम पे एकदम अच्छे तरीके से लाल होने तक भून लेंगे और इसे आप बीच में मिक्स भी करते रहिएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो प्याज है ना वो जले ना, क्योंकि प्याज से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है कीमा में, तो इसीलिए प्याज को अच्छे से पका लीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं कि मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट में जो प्याज है हमारी अच्छे तरीके से भुन के तैयार हो गई है। तो अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं कीमा। तो यहाँ पर हमने लिया है तीन पाव कीमा, जिसे हमने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है और ये मटन कीमा है। तो हम लोग इसे इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसे हम लोग मिक्स करके ढक देंगे और इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे बीच में चलाते हुए। तो ये देखिए, थोड़ी थोड़ी देर में आप चेक करते रहिएगा, इसे मिक्स करते रहिएगा और आप देख सकते हैं कि ये जैसे ही भुन रहा है ना, तो वैसे ही मटन कीमा का जो कलर है वो भी चेंज हो रहा है और ये पानी भी छोड़ रहा है। तो कुछ इसी तरीके से इसे दस से पंद्रह मिनट पकने के बाद हम लोग इसमें मसाले ऐड करेंगे। जैसे कि हमने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच पिसी हुई धनिया का पाउडर। फिर इसमें ऐड कर देते हैं हम लोग एक चम्मच मटन मसाला। तो मटन मसाला ऐड करने के बाद हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं सफ़ेद नमक स्वाद अनुसार।
और उसके बाद हमने यहाँ पे ली है तीन चम्मच दही। तो दही ऐड करने के बाद इसे हम लोग मिक्स कर लेते हैं। दही को हमने यहाँ पे फेंट के इस्तेमाल किया है। तो लाल मिर्च हमने इसमें इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि हमने इसमें ये लाल खड़ी मिर्च भी डाली है और हरी मिर्च भी डाली है। बहुत ज़्यादा तीखा ना हो जाए इसीलिए हमने नहीं ऐड किया। आप चाहें तो कर सकते हैं। इसे फिर से ढक देते हैं, पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। और पाँच से छः मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो कीमा है ना हमारा, यहाँ पे तेल अच्छे तरीके से छोड़ने लगा है। तो इसमें ऐड कर देते हैं हम लोग थोड़ा सा गर्म पानी। तो यहाँ पे हम लोग एक गिलास के करीब गर्म पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने इसमें पानी को ऐड कर दिया है। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं और अब हम लोग इसे फिर से ढक देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। अगर आपको और ग्रेवी चाहिए तो और पानी का इस्तेमाल कीजिए, कम चाहिए तो आप इसमें कम पानी ऐड कीजिएगा, लेकिन गर्म पानी का ही इस्तेमाल कीजिएगा और बीच में से चेक भी करते रहिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे जो हमारा मटन कीमा है ना, उसमें उबाल आ गया है और ये देखने में बहुत टेस्टी लग रहा है ना। तो इसे हम लोग एक और बार मिक्स कर लेते हैं और इसमें ऐड कर देते हैं आधा चम्मच गरम मसाला, कस्तूरी मेथी। तो कस्तूरी मेथी को हमने अच्छे तरीके से रोस्ट करके हाथों से मसल के डाला है, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है धनिया के पत्ते, इसे फिर से मिक्स कर लेते हैं। और अब चलिए हम लोग इसे फिर से ढक देते हैं और थोड़ी देर और पकने देते हैं, क्योंकि जितने अच्छे से पकेगा ना उतना अच्छा फ्लेवर आएगा। तो बस पाँच से छः मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे और पकने देंगे और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। और यहाँ पे हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी मटन कीमा बनके तैयार है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं ये बहुत टेस्टी बना है। और हमने यहाँ पे बाजरे की रोटी भी बनाई थी जिसका हमने इसे सर्व किया है। आप इसे चावल रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, चाहे तो आप इसे नान या तंदूरी नान के साथ भी खा सकते हैं। ये आपको बहुत टेस्टी लगेगा। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आप एक नॉनवेज लवर हैं। और ये मटन कीमा बहुत जल्दी बन के तैयार हुआ था और कलर से लग ही रहा है ना कितना अच्छा ये बना था, बहुत टेस्टी बन के तैयार भी हुआ था। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you और बाय बाय।